गुड मॉर्निंग गाइस उठ गई मैं अभी और रेडी होना है बस थोड़ा सा नहाना भी है। रात को इसीलिए नहा के सोती हूँ क्योंकि इस समय क्या होता है कि आलस आती है मुझे बहुत ज़्यादा और सुबह आपको हाफ एन आवर पहले भी उठना पड़ता है नहाने के लिए। पर कल रात को मैं थोड़ा सा नहाई थी, अभी जैसे जाऊँगी, लंबा दिन है तो आई थिंक नहा लेना चाहिए। तो हाँ मैं ना आज पूरा बाथटब वैसे फिल नहीं किया था तो बस थोड़ा सा वहाँ पे पानी जो है वहाँ पे बैठ कर भी आप नहा सकते हो तो वहीं पे नहा लिया था। अभी देखो लॉन्ड्री के जो चीज़ें हैं वो तो आ गए थे, पर मेरे रूममेट जो है वो बाद में लॉन्ड्री दी थी क्योंकि she came late तो उनके लॉन्ड्री के चीज़ें आए थे, वो अभी वॉशरूम में है, मेरे नहाने के बाद वॉशरूम में गई हैं। तो जब भी ऐसे रूम शेयर करते हैं ना, थोड़ा सा ऐसे एडजस्ट करके करना पड़ता है कि आप पहले कर लो फिर बाद में करूँगी, तो एक को पहले उठना पड़ता है। साथ साथ में उठो और साथ साथ में करो तो मुश्किल होता है क्योंकि वॉशरूम एक ही है। अभी रेडी होएंगे। आज जो हमें रूम मिले थे ना वो दूसरे साइड में थे, तो लास्ट टाइम जो आप देखे थे कि वहाँ पे आपको एयरपोर्ट के जो मतलब रनवे है वो दिख रही थी, टेक ऑफ लैंडिंग भी दिख रही थी मुझे भी। मुझे उस साइड के रूम ज़्यादा पसंद है क्योंकि मुझे वो एरिया दिखती है जहाँ पे टेक ऑफ लैंडिंग होती है, एयरक्राफ्ट दिखती है हर समय चौबीस घंटे, और इस साइड से आपको अपार्टमेंट्स दिखते हैं। तो इस साइड से एंट्रेंस है एक्चुअली जो होटल का है, पर मुझे ना इस ऐसे जब घर दिखता है बस तो मुझे इतना अच्छा नहीं लगता। I would rather prefer the view whereas I can see the aircraft. तो चलो अभी मैं यहाँ पे बैठ गई रेडी होने के लिए। थोड़ा सा लाइट है होटल में, ये प्रॉब्लम हमेशा होती है कि जो लाइट होती है ना वो बहुत ही ऐसे येलो लाइट होती है, उसमें मेकअप हम क्या लगा रहे हैं वो समझ ही नहीं आता। जैसे कि वीडियो में भी आपको दिख रहा होगा कि क्या मैं लगा रही हूँ, क्या कर रही हूँ, कुछ समझ नहीं आता है। और अभी ना रोशनी भी नहीं आई है कि मैं एकदम मतलब विंडो के सामने भी मेकअप लगाऊं क्योंकि वो भी क्लियर नहीं आ रही है। तो धूप निकलेगी थोड़ी देर में। दिल्ली में तो मुझे बारिश नहीं दिखी अभी रिसेंटली जो भी मैं आई थी, अभी भी मैं आई हूँ यहाँ पे गर्मी ठीक ठाक है, मतलब बहुत ज़्यादा भी गर्मी नहीं है और ठीक ठाक है वेदर, मतलब weather wise I like it. थोड़ा सा गर्मी दिल्ली में होती है, बहुत ही ज़्यादा गर्मी होती है। और यहाँ पे अच्छी बात यह है कि ह्यूमिडिटी नहीं होती, तो कितनी भी गर्मी क्यों ना हो आपको पसीना नहीं आते हैं। जैसे कोलकाता में गर्मी से भी ज़्यादा आप इस चीज़ से परेशान हो जाओगे कि इतना ज़्यादा पसीना आती है, चिपचिप होती है, मतलब घर से एसी से निकलो तो बस चिपचिप। और ऐसा होता है कि कभी-कभी आपको गर्मी नहीं लग रही होती है फिर भी एसी चलाना पड़ता है क्योंकि इतना ज़्यादा चिपचिपाहट महसूस होती है। उसको ड्राई करने के लिए sometimes we switch on the AC और उसको ड्राई में डाल के रखते हैं ताकि जो मॉइस्चर है वो थोड़ा सा अब्जॉर्ब हो जाए। और इसी रीज़न से ना मेरे स्किन को दिल्ली और बैंगलोर के वेदर सूट नहीं करता। आ, मेरे बाल के लिए बहुत अच्छे होते हैं, हेयर एकदम जैसा मैं एक दिन सेट करती हूँ वैसा ही तीन चार दिन रहता है, पर स्किन के लिए सूट नहीं करता बिकॉज मैं कोलकाता में पली बड़ी हूँ और वहाँ पे इतना ज़्यादा मॉइस्चर है एयर में, तो my skin likes that moisture. चलो अभी रेडी हो गई। आज मैं ना ये जीन्स और ये एक टॉप पहनी थी, वैसे तो पोलो टी शर्ट पहन सकती थी पर मेरे सारे पोलो टी शर्ट्स मैं कहाँ रखी हूँ मुझे ढूंढ के मिला ही नहीं, इसीलिए मैं ये वाली लेके आ गई थी। ये सारे बहुत ही पुराने हैं, आई थिंक छः साल पुराने हैं ये सारे, जो भी चीज़ें आपको अभी पहनती हुई मैं दिख रही हूँ। ट्रेनिंग के टाइम पर खरीदी थी मैं ये जीन्स, जो कि लो राइज और ऐसे एंकल लेंथ वाली होती है ना, वो एंकल लेंथ नहीं है और ऐसा मेरे पास एक ही जीन्स है। तो हाँ, ट्रेनिंग के लिए एंकल लेंथ जो जीन्स है वो अलाउड नहीं होते हैं। आज हमारे जो ट्रेनिंग है उसमें जीन्स पहनना अलाउड है, क्योंकि थोड़ा सा भागा दौड़ी करना पड़ता है, प्रैक्टिस करेंगे हम, प्रैक्टिकल्स करेंगे इसीलिए। और आज हम कमरे में ब्रेकफास्ट ऑर्डर कर लिए थे। मोस्टली उस दिन मैं अकेली थी तो मैं थोड़ा जल्दी उठ गई थी, पाँच बजे उठ के मैं नीचे भी आ गई थी। और ऐसा होता है कि जो रूममेट होते हैं ना उनके हिसाब से भी कर लेते हैं हम लोग कभी कभी। मेरे साथ मेरे कोई दोस्त होते हैं जो ब्रेकफास्ट ऐसे बफे में जाके करना पसंद करते हैं, मेरे लिए both is okay. So I thought कि अच्छा थोड़ा लेट भी उठे हैं तो आज कमरे में ब्रेकफास्ट कर लेते हैं। अभी वापस आके हम लोग यहाँ पे कैब के लिए वेट कर रहे थे and he is my friend who came with me and there are three more girls जिनके वीडियोज़ नहीं हैं यहाँ पे, क्योंकि वो लोग ब्रेकफास्ट करने गए हैं और वो लोग आ रहे हैं। तब तक हम कैब बुला लिए थे और अभी हम जा रहे हैं। पर जो हम गए ना, जब हम ट्रेनिंग सेंटर गए तब वहाँ पे वीडियो नहीं बनाए थे। तो हमारी ट्रेनिंग फाइव आवर्स के थे ऑलमोस्ट, और ट्रेनिंग के बाद अभी हम एयरपोर्ट पहुँच चुके हैं। बीच में मैंने वीडियो बनाया ही नहीं क्योंकि थोड़ा सा हेक्टिक था दिन और आज हमारे फ़्लाइट थोड़ी जल्दी है। जैसे लास्ट टाइम शाम की फ़्लाइट थी, पर आज हमारी फ़्लाइट जल्दी है दोपहर के, तो हम भागते भागते आए एकदम। और आके हम लाउंज में बैठे थे, वहाँ पे खाना वाना भी खाए, कुछ लोगों से मिले भी जो लोग मुझे मेरे वीडियोस देखते हैं तो उन लोगों से बातचीत भी किया। फिर लाउंज में भी एक लेडी थी, उन वो भी मेरे वीडियोस देखती है, उनके साथ भी बातचीत किया। फिर अभी हम लोग पहुँच गए हैं कोलकाता। तो अभी आते समय हमें दो घंटे बीस मिनट ऐसे ही लगे और पहुँचने के बाद फिर यहाँ पे हमें कैब मिलती है। मैं पहुँच जाऊँगी पर मेरे फ्रेंड के साथ ही जा रही हूँ, क्योंकि उसी रास्ते से जब जाते हैं, मतलब एक ही जब वे होता है ना, तब हम दोनों को साथ में कैब मिलते हैं कभी कभी। मेरा जो होता है जगह सबसे पास है तो मुझे लास्ट में पिकअप मिलती है और मेरा ड्रॉप भी सबसे पहले होता है। तो हाँ, मेरे फ्रेंड यहाँ पे मुझे छोड़ के चले गए and now I am home. Penny was very excited. मैं जब नीचे में लिफ्ट का वो बटन दबाई तभी पेनी को समझ आ गई थी और मेरे को सुनाई दे रहा था कि she started barking and then I came and she was really happy. अभी इस ट्रेनिंग का अच्छी बात भी है एक चीज़ की, मतलब एटलीस्ट मैं आज जाती हूँ तो कल ही वापस आ जाती हूँ। जब एक साथ ट्रेनिंग होती है तब तीन चार दिन बाद आती हूँ, तो मैं सबसे ज़्यादा ना पेनी को मिस करती हूँ। I know people will जज me for this and there are lot of people who will say कि आप अपने हस्बैंड के साथ इतना टाइम नहीं बिताते हो जितना अपने डॉग के साथ बिताते हो। बिल्कुल सही बात, क्योंकि पेनी है जो घर पे होती है, जब मैं वापस लौटती हूँ या जब जाती हूँ फेस बना के बैठी होती है, सैड होती है, इतना ज़्यादा तो मेरे लिए कोई सोचता भी नहीं है। बाकी सभी लोग जानते हैं कि हाँ ये मतलब काम करना पड़ेगा, बाहर जाना पड़ेगा, हर समय साथ में नहीं रह पाएंगे। पर ये एक है जो मतलब समझती है at the same time sad भी होती है। Emotionally she is totally dependent on us and she only has us mostly me क्योंकि मैं सबसे ज़्यादा टाइम बिताती हूँ Penny के साथ। अभी जैसे वो हम लोगों से भी ज़्यादा मेरे पापा से प्यार करती हैं, पर पापा नहीं रहते, पर हमें दिखता है कि अगर मतलब मैं नहीं होंगी ना कभी if I keep Penny with my family she will be totally fine with my dad because she needs like somewhere me और my dad I realize that in this recent time शुरू में ऐसा नहीं था, शुरू में she used to only be around me फिर बाद में धीरे धीरे जाके मैंने देखा कि भाई के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्ट करती थी भाई के साथ बहुत ज़्यादा खेलती थी, बहुत एक्साइटेड होती थी। पर अभी ऐसा हो गया कि भाई बहुत ही कम आता है और फिर जब घर भी जाते हैं तो पापा को ज़्यादा देखती है वो रैदर देन भाई, क्योंकि भाई सुबह निकल जाता है ऐसे साढ़े दस बजे तक और फिर एकदम रात को आता है। इसीलिए शायद धीरे धीरे करके उसका जो वो अटैचमेंट थी और वो जो एक्साइटेड होती थी वो अभी थोड़ा सा कम हो गया। पर पापा को देखकर जो एक्साइटेड होती है, ऐसा भी नहीं है कि मतलब हर समय खेलते भी है उसके साथ, ऐसा कुछ भी नहीं है। All of a sudden it happen like she she is just like मेरे पापा आ गए तो उसको और कुछ भी नहीं चाहिए, ऐसा है। And I think one reason could be that कि मैं और मेरे पापा हम दोनों बहुत सिमिलर है। हम दोनों ही ऐसे नाइन्टी परसेंट हमारे में सिमिलरिटीज़ आपको मिलेंगे। एक्सेप्ट दैट कि we were born in different times my dad is seventies born and I am nineties born तो वो जो टाइम के डिफ्रेंसिएशन है, वो ही फ़र्क है हमारे बीच में। उसके सिवाय नाइन्टी परसेंट हमारे पर्सनैलिटी भी सेम है। थोड़ा सा थॉट प्रोसेस वगैरह में डिफरेंट है क्योंकि वो सेवेंटीज़ के लोग जैसे थोड़ा सा सोच में उनके थोड़े डिफरेंट सोच रखते हैं और हम नाइन्टीज़ के जो बच्चे हैं, हम थोड़े अलग सोच रखते हैं। अभी जैसे भाई ट्वेंटीज़ के हैं, मेरे मम्मी भी सेवेंटीज़ के हैं और मेरे हस्बैंड एटीज़ के। बाकी मेरे घर वाले सारे जो है मेरे ननद मेरे देवर, वो दोनों ही एटीज़ के हैं और मेरे देवरानी भी ट्वेंटीज़ के हैं और मेरे सास होंगे शायद सिक्सटीज़ के। तो मैं ऑलमोस्ट सारे लोगों को थोड़ा बहुत जानती हूँ कि मतलब क्या कैसे होते हैं इनके थॉट प्रोसेस जो है, थोड़ा सा हमसे डिफरेंट है। और नाइन्टीज़ और ट्वेंटीज़ के किड जो है ना हम लोग मतलब ऐसे हैं कि सिमिलैरिटीज़ बहुत ज़्यादा है ट्वेंटीज़ और नाइन्टीज़ के किड में, पर एक जो चीज़ सिमिलर नहीं है वो है कि ट्वेंटीज़ के किड जो है ना वो मुँहफट है, जो सोचते हैं वो बोल देते हैं। हम लोग क्या है कि हम जानते हैं जो ये बोल रहे हैं ये हमारे हिसाब से सही नहीं है, पर हम मुँहफट नहीं होते, हम बोलते नहीं हैं, फिर भी हम सुनते हैं और हम ऐसे चुप करके सुन लेते हैं बस कि ठीक है हम करेंगे तो नहीं करेंगे तो अपना ही, पर सुन लेते हैं। पर ट्वेंटीज़ के किड जो है ना वो सुनेंगे भी नहीं, वो बोलेंगे ये बकवास है, हम नहीं सुनने वाले, हम अपने हिसाब से करेंगे। ये चीज़ तो मैं बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करती हूँ क्योंकि कभी कभार मैं खुद बोल नहीं पाती हूँ और बाद में रिग्रेट करती हूँ, और कोई भी चीज़ के लिए रिग्रेट करना अच्छी बात नहीं होती है। इसीलिए आजकल ना मैं रिग्रेट करने से बेटर जो चीज़ है कोशिश करती हूँ कि मैं वो बोल दूँ और मना करना भी सीख रही हूँ मैं। हर चीज़ में मैं हाँ बोल देती हूँ और बाद में वही सेम रिग्रेट वाली फीलिंग कि मैंने हाँ क्यों कर दिया, मुझे मना कर देनी चाहिए थी। तो अभी I am learning to say no also. It's not a bad thing, या I have been there, I have done that and I know the feeling. हर चीज़ के लिए आप हाँ नहीं कर सकते, सबकी जो एक्सपेक्टेशन है आपसे वो आप पूरा नहीं कर सकते। जहाँ पे वो पॉसिबल नहीं है वहाँ पे मना कर देना बेटर है, उसमें कोई बुरी बात नहीं है, अच्छी क्वालिटी है। जो आपको नहीं करना है वो आप आगे से बोल दो कि नहीं ये मेरे लिए होगा नहीं या ये मैं नहीं कर पाऊंगी। चलो अभी देखो मम्मी पापा आए हैं, ये सब बातों के बीच में आपको बताना भूल गई पर आप ज़रूर से देख रहे थे। मम्मी पापा आज जल्दी आ गए हैं और जल्दी आ जाते पर ट्रैफिक मिली। अभी दुर्गा पूजा है तो इस समय ट्रैफिक मिलेगी। और दुर्गा पूजा अभी क्या है, महालया जो है उसके नेक्स्ट डे, महालया के दिन से ही स्टार्ट हो जाती है। पहले ऐसा होता था कि पंचमी के दिन से स्टार्ट होती थी पर आजकल महालया से ही स्टार्ट हो जाती है, जो कि अच्छी बात है। लोग एकदम दस दिन लेके एंजॉय करते हैं पूजा। और देखो इस दस दिन में मेरे को सबसे ज़्यादा मतलब ऐसा हेक्टिक सा स्केड्यूल मिली है, ट्रेनिंग भी, फ्लाइट भी और सब कुछ। मम्मी पापा भी पहले आना चाहते थे पर क्योंकि मैं नहीं थी इसीलिए आ जाएं। Penny is really excited. आज मैं बोल रही थी कि आप लोग ना Penny को लेके चले जाओ दुर्गा पूजा में, एटलीस्ट मैं तो होंगी, कभी नहीं होंगी और वो अकेली रहेगी। नहीं, मेरे हस्बैंड तो होंगे दुर्गा पूजा के एग्जैक्ट जो अ, मतलब अ, सप्तमी, अष्टमी, नवमी एंड दशमी के दिन वो नहीं जाते हैं, पर फिर भी मम्मी पापा के साथ और ज़्यादा एंजॉय करती गाँव में। मुझे सच्ची में बहुत ज़्यादा मन करता है जब भी मैं सुनती हूँ कि गाना बज रहे हैं और एक माहौल होती है ना पूजा के, उस समय घर जाने का मन करता है मुझे और फैमिली के साथ रहने का मन करता है। मैं बहुत ज़्यादा मिस करती हूँ इस समय, सबसे ज़्यादा मिस करती हूँ कि मतलब साथ में बैठ के हम खाना खाएं, हम बातें करें और वो जो गाना बजते हैं, एक जो मतलब एटमॉस्फेयर होती है ना इस समय के। And I feel really sad when I have to go for flight. I know कि हाँ अच्छी बात है कि बाकी लोग घर आ रहे हैं और किसी ना किसी को तो ड्यूटी करना पड़ेगा। जैसे not only me, other people also do their duty जो मतलब नेसेसरी ऐसे काम करते हैं, जैसे डॉक्टर्स हो गए हैं या ट्रैफिक पुलिस और पुलिस में जो लोग हैं सारे ही लोग काम करते हैं, हॉस्पिटल्स में लोग काम करते हैं। पर फिर भी मन ना एक बार ऐसा होता है आपका कि इस समय काश मुझे भी छुट्टी मिलती, मुझे भी फैमिली के साथ टाइम बिताने का मौका मिलता। कोई बात नहीं, चलो कभी ना कभी तो मिलेगा बाद में। अभी रिग्रेट करके ज़्यादा फ़ायदा नहीं है। मम्मी पापा आए हैं वही बड़ी बात है अभी मेरे लिए। अभी दुर्गा पूजा के बाद ही आएंगे फिर। तो हाँ, यहाँ पे मम्मी बात कर रही थी जो खाना बनाती है आंटी के साथ, उनको बोल रही थी कुछ कुछ तो कि कैसे कैसे करना है। मैं मम्मी को हमेशा बोलती हूँ जब भी आप आओ ना तब उनको थोड़ा सा समझा दो, क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं होती इस समय। मोस्टली मैं फ़्लाइट के लिए निकल रही होती, नहीं तो फ़्लाइट के लिए निकल जाती हूँ, नहीं तो ऐसा होता है कि मैं सुबह फ़्लाइट करके आती हूँ और मैं सोती हूँ उस समय। तो मम्मी को मैं बोलती हूँ उनको समझा दो थोड़ा सा, हमारा फूड हैबिट जो है ये नहीं है, अभी दो तीन महीने से कर रही है, पर फिर भी मुझे लगता है हमारा जो फूड हैबिट है ना वो उनको समझ नहीं आया अभी तक। मम्मी यहाँ पे खाना बना रही है मेरे लिए and I am so happy. जब भी मम्मी खाना बनाती है, कुछ भी बना दे, मुझे ऐसे भूख सी लगती है और मैं वेट करती हूँ कि कब साथ में बैठकर खाना खाएंगे, जो कि कोई और खाना बनाए तो ये फीलिंग नहीं आती मुझे।
लिटरली लाइक सुबह खाना बना के जाती है आंटी, जब मैं दोपहर को खाती हूँ ना, मुझे मन नहीं करता कि मैं वो खाना परोस के खाऊं। फैमिली के साथ पले बड़े होने का ना बहुत सारे बेनिफिट भी है और साथ में कुछ कुछ डिसएडवांटेजेस भी है कि आपके रूट्स इतने ज़्यादा ऐसे फैमिलीज़ के साथ वो स्ट्रॉन्ग होते हैं कि आपका वो फीलिंग जो है कितने साल भी आप बाहर क्यों ना रह लो, फिर भी आपको वो फीलिंग जो है वो कभी जाती नहीं है। जब भी कोई स्पेशल ओकेशन हो आप अपने फैमिली को मिस करते हो। कल रात को बात करते करते मैं ना खाना बुक करना भूल गई, तो इसीलिए अभी चाय तो पी रही हूँ पर साथ में मैं थोड़ा सा राइस खा के भी जाऊँगी। मम्मी खाना बनाई तो खा के जाना ही पड़ेगा क्योंकि मैं लौटूंगी अगेन दस बजे रात को, और साथ में नहीं खाना खा पाएंगे। अभी भी आज भी मेरी फ़्लाइट है, देखो अभी निकल रही हूँ, मैं निकलूँगी पौने ग्यारह बजे तक और फिर अगेन दस बजे लौटूंगी। तो मम्मी बोल रही थी इसीलिए कि मैं नहीं जाऊँगी, पर फिर भी एक बार शक्ल भी देख लेती हूँ ना, तभी भी एक मतलब सुकून मिलती है दिल में। इसीलिए मैंने कहा कोई बात नहीं, मैं नहीं होंगी पर Penny तो होगी ना, अब Penny के साथ रह लेना और फिर Penny के साथ टाइम बिता लेना। मैं रात को तो आ जाऊँगी, सुबह निकल जाएंगे वो लोग शायद। और एक दिन कभी मैं रिक्वेस्ट करती हूँ, पर इस बार रिक्वेस्ट नहीं कर सकती क्योंकि दुर्गा पूजा सामने है, पापा के बहुत सारे काम हैं और भाई वहाँ पे अकेला करता है। एक दिन भी कर लेता है ना हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। अभी तो बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट हो गया, तीन चार दिन भी अकेला संभाल लेता है। एक बार जब हम चेन्नई गए थे उस समय तो ऑलमोस्ट पच्चीस से तीस दिन पापा और मम्मी नहीं थे, उस समय अकेला किया सब कुछ। मैं पंद्रह दिन के लिए थी वहाँ पे, फिर मुझे आना पड़ा था, फ़्लाइट्स मेरे छुट्टी नहीं मिले थे, फिर फ़्लाइट स्टार्ट हो गई थी मेरी। पंद्रह दिन के बाद मैं आ गई थी, पर पापा और मम्मी वहाँ पे थे पच्चीस दिन से भी ज़्यादा और वो पूरा टाइम भाई अकेला संभाला है। तो हाँ, इमरजेंसी सिचुएशन में कर तो सकता है, पर हम चाहते नहीं हैं, जितना कोशिश करते हैं कि मतलब एक दो दिन ही बस। और यहाँ पे ना मुझे भी अकेला महसूस होता है, इसीलिए मैं बुलाती रहती हूँ, क्या ही करूँ। अभी इतने कम उम्र में तो रिटायरमेंट नहीं ले सकती। ऐसे तो पापा बोलते हैं कि रिटायरमेंट लेके आ जाओ, अभी छोड़ दो, यहाँ पे रहो, पर एक बार जो एक कोलकाता आ गए हैं ना और इतने कम उम्र में रिटायरमेंट लेके कैसे ही जाएंगे, कैसे करेंगे सब कुछ, तो अभी तो सोच भी नहीं रहे हैं। फिर भी वो जब मिस करती हूँ ना तब बहुत कुछ सोचती हूँ मैं। ऐसे तो I am not someone who overthinks, मैं ओवर थिंक नहीं करती हूँ, पर थोड़ा सा ऐसे सोच आ जाते हैं कभी कभी दिमाग में। चलो अभी ऑलमोस्ट रेडी हो गई हूँ मैं। ये मिरर में आपको मेरे कैमरा दिख रही है और ये मेरा ट्राईपॉड है। घर पे मैं ऐसे ही फिल्म करती हूँ जो आपको अभी दिख रही है। बाल थोड़ा सा मुझे ड्राई करना पड़ेगा, पर उतने में मैं खाना भी खा लेती हूँ। बाल तो ऐसे भी ड्राई हो जाएंगे और फिर सेट भी करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस थोड़ा सा कॉम कर लेती हूँ। और अगर कान के आसपास के जो बाल है वो वेवी हो गए हैं क्योंकि कान के पीछे ऐसे डाल के रखती हूँ, तो उसको बस थोड़ा सा स्ट्रेट कर लेती हूँ, बाकी तो कुछ करने का ज़रूरत नहीं होता है। Penny आई है खाना मांगने के लिए, ब्रेकफास्ट कर ली है ऑलरेडी और अभी लंच, फिर जाके स्नैक्स में कुछ खाएगी, फिर रात को डिनर भी करेगी। फिर हर समय हम जब खाना खाते हैं तो मांगने आती है। अभी मैं हूँ तो ज़्यादा नहीं मांग रही है, उसको पता है कि मैं हूँ तो नहीं देंगे मम्मी। जब मैं नहीं होती हूँ मम्मी छुपा के कभी कभी थोड़ा सा दे देती है, क्योंकि I know mummy के मन मतलब वो नहीं कंट्रोल कर पाते हैं। मैं भी करती थी ऐसा, पर तबीयत ख़राब हो जाते करके मम्मी को भी मैं मना करती हूँ कि मत दिया करो क्योंकि तबीयत ख़राब हो जाएंगे और तब मतलब वो भी वो ही सफ़र करेगी। हम क्या करेंगे, मैक्सिमम डॉक्टर के पास लेके जाएंगे, हम दवाई खिलाएंगे और सब कुछ हम करेंगे, पर जो सफरिंग है उसी को करना पड़ेगा ना। तो अभी इसीलिए मम्मी भी कंट्रोल कर रही है, नहीं देती है, मना करके रखा है हमने। अभी मेरा जो बैग वगैरह है वो सब कुछ रेडी करी थी, मैं ट्रेनिंग में गई हुई थी ना, तो चीज़ें इधर उधर पड़े हुए थे, जो मैंडेटरी थिंग्स है वो सारी चीज़ें मैंने चेक कर लिया जाने से पहले, और जो आईडी कार्ड वगैरह होता है सब कुछ, ताकि मतलब ऐसा कोई मिसैप ना हो जाए कि मतलब बीच रास्ते से वापस आना पड़ेगा। सब कुछ चेक करने के बाद I am totally ready. और खाना खाने के बाद लिपस्टिक भी लगा ली हूँ। अभी यहाँ पे लाइट भी बंद कर दिया, तो लाइट जब बंद कर देते इतना ही रोशनी रहती है मेरे कमरे में, और विंडोज़ बंद है तो हाँ विंडोज़ बंद करके इतनी रोशनी होती है। चलो अभी Penny यहाँ पे मम्मी पापा के साथ टाइम बिताएगी, मैं वापस आऊँगी अगेन दस बजे, आके हम साथ में खाना खाएंगे, आपके साथ भी मिलूंगी मैं। Penny तब तक थोड़ा सा परेशान तो करेगी मुझे पता है, पर हाँ वो भी अच्छा ही लगता है मेरे मम्मी पापा को भी। चलो मिलती हूँ आपके साथ जल्दी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। I will see you again very very soon. Bye bye.